नम्सकार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme 8i vs Realme Naso 30 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Realme 8i में 6.46 इंच जबकि Realme Naso 30 में 6.39 इंच की लेंथ मिलती है जोकि Realme 8i से कम है वीड्थ की बात करें तो, Realme 8i में 2.97 इंच जबकि Realme Naso 30 में 2.97 इंच की वीड्थ मिलती है जोकि सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो, Realme 8i में 0.33 इंच जबकि Realme Naso 30 में 0.37 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि Realme 8i से ज्यादा है अब बात करते हैं weight की तो Realme 8i में 194 grams जबकि Realme Nazo 30 में 192 grams का weight देखने को मिलता है जो की same जैसा ही है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं Display type की बात करें तो दोनों phone में same ही Aps LCD की display मिलती है Display type की बात करें तो दोनों phone में same ही Realme 8i में 20.1 ratio 9 जबकि Realme Nazo 30 में 20 ratio 9 मिलता है Display size की बात करें तो Realme 8i में 6.6 inches जबकि Realme Nazo 30 में 6.5 inches मिलती है Display resolution Realme 8i में 1080 by 2412 और Realme Nazo 30 में 1080 by 2400 मिलता है Screen to body ratio Realme 8i में 84.88 प्रतिशत जबकि Realme Nazo 30 में 83.36 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो Realme 8i में 400 प्रतिश जबकि Realme Nazo 30 में 405 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशता है की जोकी Mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो Realme 8i में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है और Realme Nazo 30 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो Realme 8i में 9 different type के features मिल जाते हैं और Realme 30 की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Realme 8i में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और Realme 30 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 6 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले बात करें CPU की तो दोनों phone में same ही 12 nanometer है GPU की बात करें तो Realme 8i में Mali-G57MC2 जबकि Realme Nazo 30 में Mali-G76MC4 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Realme 8i में MediaTek Helio G96 और Realme Nazo 30 में MediaTek Helio G95 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में same ही 2 variant देखने को मिलता है और दोनों phone में same ही 4GB, 6GB की RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 2 variant देखने को मिलता है और दोनों phone में same ही 64GB, 128GB की storage मिलती है expandable memory दोनों phone में up to 256GB थे operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अहीं अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो दोनों phone में same ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Realme 8i में 2 variant देखने को मिलते है जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 13,999 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 14,999 रूपीज में मिल जाता है वहीं अगर बात करें Realme Nano 30 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 4GB RAM 64GB storage के साथ 12,999 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 14,499 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं price and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme 8i में 3 फायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme Nano 30 की तो उसमें 5 फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में Realme 8i आगे है फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफोर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme Nano 30 है, जो की 12,499 रुपे में मिलता है दुसरा Realme 8 है, जो की 13,999 रुपे में मिलता है तीसरा Xiaomi Redmi Note 10 है, जो की 14,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme 8S 5G है जो की 17,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना